नमस्कार मित्रों, आप सभी का ओम digital study के इस ऑनलाइन लर्निंग प्लेटफॉर्म पर एक बार पुनः बहुत बहुत स्वागत अभिनंदन। आज के सेशन में हम एलडीसी भर्ती परीक्षा के बारे में है वो चर्चा करेंगे। इसका जो सेकंड फेज है इसको लेकर भी हम चर्चा करेंगे और दूसरी महत्वपूर्ण बात है कि जो आपका फर्स्ट फेज का फर्स्ट जो पेपर था, इस पेपर को लेकर के आपकी क्या आगे की रणनीति होनी चाहिए और इसी के साथ साथ में आप सेकंड फेज के लिए स्वयं को किस प्रकार से प्रिपेयर करें, उस पर हम है वो चर्चा है वो करेंगे। तो कट ऑफ इत्यादि पर भी हम चर्चा करेंगे। उससे पहले हम देख लेते हैं कि आपका जो फर्स्ट जो फेज है, इसका जो फर्स्ट जो पेपर आपका हुआ था ग्यारह अगस्त को, तो ये जो पेपर है हम किसी से छुपी हुई बात नहीं है, लेकिन कर्मचारी चयन बोर्ड है इसके संबंध में है वो प्रूफ मांग रहे हैं कि हमें प्रूफ दीजिए कौन कौन से क्वेश्चन है वो आउट ऑफ सिलेबस आए हैं। ठीक है, तो इससे आप उनकी जो मानसिकता है वो सारी चीज़ें हैं वो आप अच्छी तरीके से है वो समझ गए होंगे। अब जो है आपके लिए क्या रणनीति हो सकती है फर्स्ट पेपर की, तो इस संबंध में अगर हम बात करें तो आप सभी को अच्छी तरीके से पता है लगभग 20-25 जो क्वेश्चंस है वो आउट ऑफ सिलेबस आए और इसी सिलेबस पर आधारित इसी कर्मचारी चयन बोर्ड के द्वारा 2018 में टोटल चार पेपर है वो कंडक्ट करवाए गए थे और उसमें आप पूरे 50 प्रश्न है वो राजस्थान यानी कि जो जीके वाला जो सेक्शन है आपका, इसमें पेपर फर्स्ट के तीन जो आपके सेगमेंट है राजस्थान जीके और इसके अलावा भारत की पारिस्थितिकी इत्यादि, करंट अफेयर्स इत्यादि है, उससे 50 प्रश्न पूछे जाते हैं। पचास ही प्रश्न आपके साइंस से और पचास ही प्रश्न मैथ्स के है वो पूछे जाते हैं। तो वो पेपर आप देख लीजिए, उसमें से कर्मचारी चयन बोर्ड के अध्यक्ष को भी वो पेपर है वो बताना चाहिए और देखना चाहिए कि क्वालिफिकेशन इत्यादि वही थी, एग्जाम का पैटर्न वही था और कर्मचारी चयन बोर्ड यानी कि ये संस्था ही वही थी जिसने ये पेपर कंडक्ट करवाया था। तो उस समय तो उस चेयरमैन को ऐसी कोई नौबत नहीं आई कि क्वालिफिकेशन के आधार पर इनका जो चीज़ें कहना है वो ये है, आप यहाँ पर देखिए कि जो सिलेबस एक ब्रॉड गाइडलाइन होती है, यदि एग्जाम में सिर्फ और सिर्फ मोस्ट स्ट्रिक्टली दिए हुए सिलेबस के वर्ड टू वर्ड क्वेश्चंस पूछ कर नियुक्ति करनी हो तो भर्ती में क्वालिफिकेशन का कोई औचित्य नहीं रह जाता है। इनका अब ये मानना है कि हमने जो आपकी क्वालिफिकेशन दी है ट्वेल्थ की, ठीक है, अब हम ट्वेल्थ की क्वालिफिकेशन के आधार पर ही आपसे क्या पूछेंगे, प्रश्न पूछेंगे। तो सिलेबस किस नाम का, यहाँ पर इन्होंने स्पष्टीकरण जो दिया है ये इसी आपका जो विज्ञापन है इस विज्ञापन में स्पष्टीकरण दिया हुआ है कि प्रश्न पत्रों का जो स्तर है, स्टैंडर्ड है, जो लेवल है वो राजस्थान माध्यमिक शिक्षा बोर्ड की सेकेंडरी परीक्षा का रहेगा, यानी कि टेंथ स्टैंडर्ड का आपका पेपर पूछा जाएगा। और टेंथ स्टैंडर्ड में कैसे क्वेश्चंस आते हैं?
वो बात ठीक है कि इन्होंने जो इंडिया जीके के, विश्व भूगोल के इत्यादि जो प्रश्न पूछे हैं वो है तो टेंथ स्टैंडर्ड के ही, लेकिन जो आपने सिलेबस दिए हैं उस सिलेबस को आपने फॉलो नहीं किया है। हमारी मुख्य जो आपत्ति है वो ये है, ठीक है। और प्रत्येक प्रश्न पत्र का पाठ्यक्रम और विस्तार वह होगा जो बोर्ड समय समय पर विहित करे। तो बोर्ड ने इसका सिलेबस है वो विहित किया, सिलेबस आपको दिया है, और वो सिलेबस इसीलिए होता है कि उस सिलेबस से बिल्कुल वर्ड टू वर्ड जो क्वेश्चंस है उस सिलेबस से ही पूछा जाए। आरपीएससी है, ये एग्जाम है वो आयोजित करवा रही है। जब से अभी वैसे कर्मचारी चयन बोर्ड के चेयरमैन महोदय को पूरा एक साल 16 अगस्त को है वो कंप्लीट, एक साल है वो कंप्लीट हुआ, 16 अगस्त 2023 को उन्होंने कार्यभार ग्रहण किया। उसके बाद में जितने भी जो एग्जाम्स इन्होंने कंडक्ट करवाए उन एग्जाम्स के अगर पेपर देखेंगे तो पेपर का भी पूरा मटियामेट इन्होंने है वो कर दिया है। एक क्वेश्चन है साइंस का कहीं दे रहे हैं, उसके जस्ट बाद में आप जीके का दे रहे हैं, उसके बाद में मैथ्स का दे रहे हैं। पूरा जो स्टूडेंट का जो एग्जाम का जो माहौल है वो भी पूरी तरीके से है वो बदल जाता है। इसमें आपको क्या दिक्कत है कि जीके के जो 50 प्रश्न एक सेगमेंट के हैं तो वो एक सेगमेंट पूरा अलग आप दे दीजिए सारे उनके प्रश्न। मैथ्स के हैं तो मैथ्स के प्रश्न आप एक सेगमेंट में पूरे दे दीजिए, हिंदी के एक सेगमेंट में दे दीजिए। तो इस प्रकार से आरपीएससी भी कर रही है और भारत का कोई भी ऐसा बोर्ड, कोई भी ऐसा कमीशन नहीं होगा जो इस प्रकार का जो पेपर है वो आपका सेट करता हो। और यहाँ पर इस बार जो आपका पेपर जो सेट हुआ है तो इसमें अब कर्मचारी चयन बोर्ड का कहना ये है कि हम इसके लिए क्या करेंगे, आपसे ऑब्जेक्शन आमंत्रित करेंगे। ऑब्जेक्शन आमंत्रित करने के बाद में आपसे हम आपत्ति मांगेंगे और आप आपत्ति दर्ज करेंगे, जिसके लिए हम प्रत्येक प्रश्न का ऑब्जेक्शन के लिए सौ रुपये का आपको फीस है वो वसूलेंगे। अब 25 क्वेश्चंस, कुछ क्वेश्चंस इसमें सेकंड पेपर के भी होंगे, कुछ फर्स्ट पेपर के, ये तो हम 50 में से बात कर रहे हैं, आउट ऑफ 50 क्वेश्चंस का 50% है, उस पर तो आपको ऑब्जेक्शन इसीलिए डालना है कि ये आउट ऑफ सिलेबस आए, तो उसका 25 इंटू सौ करेंगे तो पच्चीस सौ रुपये है, केवल उस आउट ऑफ सिलेबस का हो गया। इसके अलावा पाँच सात क्वेश्चंस ऐसे होंगे ही, सेकंड पेपर में भी कुछ क्वेश्चंस होंगे साइंस के और मैथ्स के भी ऐसे कुछ क्वेश्चंस होंगे जो ये आंसर की जारी करेंगे, उसमें कुछ न कुछ आपको गड़बड़ दिखाई देगी, तो उस पर भी आप ऑब्जेक्शन लेंगे। यानी कि ऑब्जेक्शन का एक स्टूडेंट लगभग तीन हज़ार से पैंतीस सौ रुपये है स्टूडेंट ऑब्जेक्शन का पे करेगा प्रत्येक स्टूडेंट, और जब तक ज़्यादा ऑब्जेक्शन नहीं जाएंगे ये उन चीज़ों को है वो कंसिडर ही नहीं करेंगे।
तो इसका तो मतलब यही हो गया कि पहले तो स्टूडेंट को कोचिंग इंस्टीट्यूट को फीस देनी है तैयारी करने के लिए, शहर में रहना है जयपुर इत्यादि जो सिटी में, उसके लिए प्रत्येक महीने का दस बारह पंद्रह हज़ार रुपये का जो रूम रेंट इत्यादि है वो सारा जो खर्चा है वो उसको वहन करना है। एक साल तक भर्ती प्रक्रिया कंप्लीट नहीं होगी। उसके बाद में आप ऑब्जेक्शन इत्यादि मांगेंगे, उनकी फ़ीस उनको पे करनी है। फिर आप इसका टाइपिंग टेस्ट करवाएंगे तो अभ्यर्थी टाइपिंग के लिए इधर उधर भागेंगे, एफिशिएंसी के लिए है वो कोचिंग इत्यादि करेंगे, टाइपिंग के लिए आप और कोचिंग इत्यादि करेंगे, उनकी फ़ीस देनी है। और फिर जाकर के जो वेतन है कर्मचारी चयन बोर्ड है की जो एलडीसी की भर्ती परीक्षा है उसमें आपको दो साल तक सोलह हज़ार रुपये है, चौदह हज़ार छः सौ रुपये आपको है वो वेतन मिलेगा। तो पंद्रह हज़ार में भला दो साल में अभ्यर्थी है वो किस प्रकार से अपने आप को एक, क्योंकि नौकरी लगने के बाद में उनको बहुत सारी जो जिम्मेदारियां हैं वो भी तय करनी होती है। तो और इससे भी ये नहीं है कि आप टाइपिंग कर लिया और आप फाइनली है वो आप सेलेक्ट हो जाएंगे, क्योंकि इस प्रकार की जो पहले तो क्या होता था कि पेपर आउट के ज़्यादा है वो रहते थे कि पेपर आउट है, अब जो पेपर आउट नहीं आपका आउट ऑफ सिलेबस है उसका चलन है वो शुरू हो गया। आप इससे पहले भी एग्ज़ाम देखिए, जूनियर अकाउंटेंट के थे, संगणक के थे, आईए का था, इनमें भी बहुत सारी बड़े स्तर पर गड़बड़ी हुई और उसके बावजूद जूनियर अकाउंटेंट का पेपर का स्टैंडर्ड आप देखिए और उस स्टैंडर्ड के अकॉर्डिंग आप उसकी कट ऑफ देखिए, आसमान छूने वाली जो कट ऑफ थी। और दूसरी महत्वपूर्ण बात यह है कि बोर्ड इतना सेंसिटिव है, बोर्ड की जो कार्यप्रणाली है वो इतनी बहुत अच्छी है कि पाँच सात दिन पहले ही कितनी क्या कट ऑफ रहेगी उसके आंकड़े हैं वो यूट्यूब पर और Telegram चैनल पर है वो प्रकाशित हो जाते हैं। अब अगर इतनी ही ये पारदर्शिता के साथ में काम कर रहे हैं, इतनी इनकी गोपनीयता है, तो आप देख सकते हैं आपकी एलडीसी का क्या हश्र होने वाला है। तो यहाँ पर अब आपको क्या करना चाहिए, कर्मचारी चयन बोर्ड है इसका ये एक ही है, आपसे ऑब्जेक्शन लेंगे तो पहली बात तो आपको ये मांग उठानी चाहिए कि जब आप ऑब्जेक्शन ले रहे हैं, ऑब्जेक्शन हम डाल रहे हैं, ये किसकी गलती है? कर्मचारी चयन बोर्ड के और पेपर बनाने वाली उनकी गलती है, ना कि स्टूडेंट की, वो ऑब्जेक्शन डालें। अब ये बात ठीक है कि ये न्यूनतम फीस इसलिए ली जा रही है, कर्मचारी चयन बोर्ड का स्टेटमेंट ये रहता है कि ये फीस हम इसलिए ले रहे हैं ताकि ज़्यादा से ज़्यादा अभ्यर्थी है वो इसमें ऑब्जेक्शन ना डाले, केवल जो प्रश्न है ऑब्जेक्शन योग्य है उस पर ही ऑब्जेक्शन है वो डाले। इसलिए बच्चों की संख्या को ऑब्जेक्शन को कम करने के लिए हम ये फीस वसूल रहे हैं। तो ये ठीक बात है, आप फीस रखिए सौ रुपये की जगह मैं तो कहता हूँ भले आप दो सौ रुपये फीस रखिए, लेकिन अगर आपका जो स्टूडेंट ने जो ऑब्जेक्शन डाला है और उस ऑब्जेक्शन के अकॉर्डिंग आपका क्वेश्चन है वो डिलीट होता है या आप उस क्वेश्चन के लिए बोनस देते हैं, जो भी करते हैं, अगर वो ऑब्जेक्शन जो है वो सही होता है तो आपको पूरी की पूरी जो फीस है सौ रुपये, अगर आप दो सौ रुपये करें तो भी आपको जो फीस है वो स्टूडेंट को रिफंड करनी चाहिए। रिफंड किस, कौन सी फीस? कि ऐसी फीस जो स्टूडेंट ने ऑब्जेक्शन डाला है और उस ऑब्जेक्शन को है वो आपका प्रूव कर लिया गया है, अप्रूव हो गया है, वो ऑब्जेक्शन पूरी तरीके से सही था और उस ऑब्जेक्शन की वजह से या तो आपने क्वेश्चंस का आंसर चेंज किया है या क्वेश्चंस को डिलीट किया है या बोनस दिया है, जो भी आपने किया है, अगर वो सही ऑब्जेक्शन है तो सही आपत्ति पर आपको क्या करना चाहिए, आपत्ति पर आपको रिफंड दिया जाना चाहिए। ठीक है, तो ये जो बात है ये आपको पहली बात है वो उठाना चाहिए। ये प्रत्येक भर्ती परीक्षा में लागू हो। आरपीएससी ने ये सिस्टम लागू कर दिया है। अब आरपीएससी की कोई भी परीक्षा है उसमें एक निश्चित उन्होंने स्टिपुलेटेड आपके एग्जाम्स है वो किए हैं कि उस एग्जाम के बाद में जितने भी जो एग्जाम्स होंगे उनमें अगर कोई भी अभ्यर्थी ऑब्जेक्शन डालेगा, उसका ऑब्जेक्शन अगर सही पाया जाता है तो उसको जो ऑब्जेक्शन के लिए उन्होंने जो फीस पे की है उसका रिफंड किया जाएगा। ये आरपीएससी ने ये आपकी प्रक्रिया अपनाई हुई है, तो कर्मचारी चयन बोर्ड को भी ये प्रक्रिया है वो अपनानी चाहिए। दूसरी बात है, अब इनका ये सीधा सा है कि हम ऑब्जेक्शन लाएंगे, उसके बाद में एक्सपर्ट टीम है वो बिठाएंगे और एक्सपर्ट टीम क्या फैसला लेती है उस आधार पर हमें वो निर्णय करेंगे। निर्णय तो एक्सपर्ट टीम क्या कर्मचारी चयन बोर्ड के चेयरमैन ने ही कर दिया है कि हम तो किसको फॉलो कर रहे हैं, उसकी क्वालिफिकेशन है उसको देख रहे हैं। तो क्वालिफिकेशन में तो टेंथ तक स्टूडेंट ने नाइन्थ और ट्वेल्थ में संस्कृत भी पढ़ी है, आप हिंदी की जगह संस्कृत भी ऐड कर लीजिए। क्वालिफिकेशन की आप बात कर रहे हैं, क्वालिफिकेशन का मतलब ये नहीं होता है, क्वालिफिकेशन का मतलब एक स्टैंडर्ड होता है कि किस स्टैंडर्ड तक आप क्वेश्चन है वो पूछे जाएंगे और उसमें कौन-कौन से अभ्यर्थी है वो आपके पात्र होंगे परीक्षा में बैठने के लिए होती है, ना कि उस परीक्षा का जो सिलेबस इत्यादि है। अगर आपको उस क्वालिफिकेशन के आधार पर सिलेबस तय करना था तो आप सिलेबस में वर्ल्ड जी के जोड़ देते, भारत जी के जोड़ देते, वो चीज़ें आप दे देंगे। अब पोर्ट अभ्यर्थी क्यों पढ़े, भारत के विभिन्न जो बंदरगाह है वो सवाल पूछ रहे हैं और उसमें भी कोई एक आध पूछे तो पूछते ही जा रहे हैं आप लगातार। जो करंट अफेयर से, जो समसामयिकी से संबंधित मुद्दे थे वो आप बिल्कुल भूल ही गए। ये आप 2000 अगर बात करें तो 18 का जो पेपर है आरपीएससी ने इसी आपका सिलेबस पर 2000 अगर बात करें 11 में पेपर करवाया था, ठीक है। इसमें ये जो 50 प्रश्न है वो आप देख लीजिए, ये पेपर 11 अगस्त 2024 को आपका अभी वाला पेपर हुआ है। ये जो अगस्त जो आपका एलडीसी का 2018 वाला पेपर था वो इससे करीब एक साल यानी कि छः साल पहले 12 अगस्त 2018 को हुआ था। और इस पेपर में आप देखिए क्वेश्चंस नंबर 51 से लगा करके आपके जो जीके के प्रश्न है वो स्टार्ट होते हैं। उसमें आप देखेंगे तो भारत की पारिस्थितिकी और वन्य जीव है, इसके अलावा आपको एक भी प्रश्न है जीके का ऐसा नहीं मिलेगा जिससे आपको भारत और जो विश्व जो भूगोल है या इतिहास है उससे संबंधित कोई आपका प्रश्न है वो पूछा गया हो। और कर्मचारी चयन बोर्ड के जो चेयरमैन इत्यादि हैं वो क्या कर रहे हैं कि अपने आप को ओवर जो स्मार्ट समझने के लिए, अपने आप को एक अलग ही स्थापित करने के लिए इस प्रकार की चीज़ें हैं वो दे रहे हैं। पेपर एक्सपर्ट की बात करें तो ये पेपर एक्सपर्ट की गलती नहीं है, कर्मचारी चयन बोर्ड के चेयरमैन की दादागिरी है। और ये इस प्रकार से जो एग्ज़ाम बनाने वाले जो पेपर सेटर है, पेपर बनाने वाले जो प्रोफेसर्स हैं, उनको ये इसी रूप में गाइड करते हैं कि आपको केवल उसकी योग्यता है वो देखनी है और उस योग्यता के आधार पर आप कोई भी सिलेबस, जो कोई भी क्वेश्चन है वो डाल दीजिए। सिलेबस का आपका किसी भी प्रकार का कोई इसमें है वो आपको ध्यान में रखने की आवश्यकता नहीं है। अगर ऐसा ये नहीं कहते तो हो सकता है हिस्ट्री वाले जो पेपर सेटर है उनकी गलती हो गई हो, उन्होंने इंडिया हिस्ट्री के क्वेश्चंस डाल दिए हो। अगर पेपर सेटर एक ही पेपर सेटर थोड़ा ही होता है जो हिस्ट्री का भी पेपर बनाता है, ज्योग्राफी की बनाता है, तो ज्योग्राफी वाला क्यों है वो आपका आउट ऑफ सिलेबस है वो आ गया, ठीक है। तो वो सारी की सारी बोर्ड अध्यक्ष की है वो उनकी गाइडलाइन होती है, उसी अनुरूप काम करता है। संस्था आरपीएससी भी है, वो सेकंड ग्रेड के बहुत सारे जो पेपर है कंडक्ट करवाते हैं, वो आपके पूरी तरीके से अकॉर्डिंग टू सिलेबस किस प्रकार से जो है वो पेपर कंडक्ट करवाते हैं, तो उससे भी आपको है वो सीखना चाहिए। वो एक संवैधानिक बॉडी है, आप एक वैधानिक निकाय हैं, ठीक है। तो ये चीज़ें हैं। दूसरी है इनको प्रीवियस पेपर्स है वो भी थोड़ा सा देख लेना चाहिए था कि किस प्रकार से प्रश्न है वो पहले वाले पूछे गए हैं। ये ऐसी बात नहीं है कि इनकी गलती से हो गया, गलती ऐसी नहीं होती है, बच्चों के भविष्य का सवाल है। चालीस हज़ार से ज़्यादा अभ्यर्थी है वो इसमें आप बैठ रहे हैं, ठीक है। तो अब इसके लिए आपको क्या करना चाहिए, पहली बात है कि कर्मचारी चयन बोर्ड को आप सभी को इसके लिए एक आंदोलन है वो डिजिटल आंदोलन आपको है वो चलाना चाहिए। अब आपके पास में बहुत सारे और एग्जाम है, सीईटी इत्यादि है, आप कब तक धरना पर बैठेंगे और जयपुर पर जयपुर में रह करके धरना इत्यादि देंगे, तो वो है वो सभी के लिए पॉसिबल नहीं है। इसीलिए आप डिजिटल कैंपेन चलाएं और राजस्थान के माननीय मुख्यमंत्री भजनलाल शर्मा जी को आप टैग करें ट्विटर पर और फेसबुक पर, विभिन्न सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर, और जितने भी जो आपके छात्र नेता इत्यादि है उनको भी आप है वो इस संबंध में एबीवीपी जो ग्रुप के हैं, ठीक है, उनसे भी आप है वो मिलिए। इसके अलावा जो उपेंद्र जी यादव है वो भी आपको पहले बहुत सारे जो बेरोजगार युवाओं का साथ दे रहे थे, तो अब तो वो सरकार का हिस्सा है, ठीक है, सरकार में है तो निश्चित रूप से आपका सहयोग करेंगे। तो इस प्रकार के जो प्रतिनिधि है, नेता इत्यादि है, उनसे भी आप मिलिए और भजनलाल शर्मा जी को है आप व्यक्तिगत रूप से भी अवगत करवाएं कि इस प्रकार की बोर्ड में हो दादागिरी चल रही है। और अब जो आपका है दो इसमें मेन मुद्दा है, एक तो है आपका री एग्जाम, ठीक है, री एग्जाम, और दूसरा जो है वो आपका क्वेश्चन है।
वो क्या है? डिलीट क्वेश्चंस। अब देखिए, अगर बात करें री एग्जाम की डिलीट क्वेश्चंस की, तो इसमें आपके लिए सबसे अच्छा विकल्प है वो कौन सा है? ये अलग बात है कि अलग-अलग अभ्यर्थियों के लिए दोनों में से किसी के लिए री एग्जाम सही है तो किसी के लिए क्वेश्चंस को डिलीट किया जाना सही है। री एग्जाम की अगर हम बात करें तो उससे नुकसान किसी को नहीं होगा और जो कर्मचारी चयन बोर्ड है उसको भी एक सबक मिलेगा कि आगामी एग्जाम में ये इस प्रकार की हरकत है वो ना करे, उन हरकतों से बाज आए, क्योंकि री एग्जाम करवाएगा, सरकार का पैसा है वो लगेगा उसमें, और पैसा जब लगेगा तो वो सारी की सारी जो आ, सरकार की जो गाज है वो चेयर कर्मचारी चयन के जो आरएसएसबी के जो चेयरमैन है उस पर भी पड़ेगी। और बहुत सारे जो पेपर है वो पहले आपके आउट हुए, लीक हुए, लाखों जो अभ्यर्थी है उसमें एनरोल हुए, छः छः लाख दस दस लाख जो अभ्यर्थी है उनके लिए री एग्जाम करवाया। तो अब तो आपके लिए कितना है, लगभग चालीस हजार के अभ्यर्थी है, इस चालीस के अभ्यर्थियों के लिए ही री एग्जाम करवाना है, तो इसके लिए ज़्यादा कोई विशेष इतनी बड़ी बात नहीं है कि री एग्जाम ये नहीं करवा सकते। अगर हम बात करें क्वेश्चंस की डिलीट का, तो डिलीट से क्या होगा कि आपके लगभग, मैं री एग्जाम फर्स्ट पेपर की बात कर रहा हूँ, सारा री एग्जाम नहीं, केवल फर्स्ट पेपर में आपकी गड़बड़ी हुई। अब जो डिलीट क्वेश्चंस है, मान लिया आपके 25 प्रश्न ये डिलीट कर देंगे। अब 25 प्रश्न डिलीट कर दिए, जीके के टोटल 50 प्रश्न है वो आते हैं। अगर इन्होंने 25 प्रश्न डिलीट कर दिए, जीके के शेष 25 प्रश्न है वो रहेंगे, उसमें से भी बहुत सारे क्वेश्चंस जो अभ्यर्थियों के जो है वो आपके डिलीट होने की वजह से जो मेनली आर्ट्स बैकग्राउंड के हैं, जिनका जीके की अच्छी तैयारी थी और जिनका मैथ्स और साइंस है वो कमज़ोर है, कुछ अभ्यर्थी तो केवल साइंस और जीके वाले के बलबूते ही आपकी इसकी तैयारी कर रहे थे। मैथ्स एडवांस मैथ्स इसमें है वो समझ से ही बाहर थी कि इसमें हम अच्छा कर लेंगे और हिंदी इंग्लिश हमारी अच्छी है तो इसमें हो जाएगा। लेकिन वो जो इतने क्वेश्चंस डिलीट होंगे तो उसका जो वेटेज है वो आपके सारे जो शेष क्वेश्चंस है उनमें उसका वेटेज है वो बढ़ जाएगा। यानी कि साइंस का जो एक क्वेश्चंस पहले अगर बात करें तो आपके 100 मार्क्स हैं और कितने डेढ़ सौ टोटल है वो क्वेश्चंस है, तो उनका जो वेटेज है मार्क्स का पर्टिकुलर क्वेश्चंस के जितने जो मार्क्स पहले बन रहे थे उनका वेटेज ये लोग बढ़ा देंगे, ठीक है। तो उससे है वो आपको फाइनली है वो नुकसान होने वाला है मेनली साइंस और आपका बात करें तो मैथ्स सेगमेंट में। और जिनका जीके बिल्कुल अच्छा नहीं था, कमज़ोर था, वो तो री एग्जाम के पक्ष में होगा नहीं, होंगे नहीं, सीधी सी बात है, क्योंकि उनके लिए तो है वो बेनिफिट ही है ये, क्योंकि इतने क्वेश्चंस डिलीट कर देंगे, बाकी वालों में उनको और ज़्यादा है वो आपकी।
आ, मिल जाएगा, ठीक है। अब बात करें तो इसके लिए अगर प्रश्नों को विलोपित करके उसका समान अंक सभी को दे दिए जाए कि 25 क्वेश्चंस के कितने अंक है वो होने चाहिए थे, वो सभी में है वो डिस्ट्रीब्यूट कर दिया जाए, तो भी मैं समझता हूँ कि जो आर्ट्स बैकग्राउंड के स्टूडेंट्स हैं जिनका जीके इत्यादि ठीक था, बाकी वाले कमज़ोरी थी, तो उनको फिर भी ये नुकसान होगा, क्योंकि ये जो नंबर डिस्ट्रीब्यूट होंगे वो सभी को मिलेंगे। जिनका साइंस मैथ्स अच्छा है उनको वो तो मिले ही है 25, इसके और जो नंबर है वो भी आपके है वो मिलेंगे। तो अगर भर्ती की ज़्यादा आपकी पारदर्शिता इत्यादि को बरकरार रखना है, ठीक है, तो आपको क्या है, री एग्ज़ाम है, इसका एक ही जो उपाय है, एक ही विकल्प है, इसका री एग्ज़ाम है। और वो जो री एग्ज़ाम है बहुत सही तरीके से करवाए, अकॉर्डिंग टू सिलेबस करवाए, तो ही इसका आपको है वो न्याय मिल सकता है। अब आपको क्या करना है कि ये चीज़ है, इसके लिए आपको ज़्यादा से ज़्यादा है वो डिजिटल कैंपेन चलाना है ट्विटर इत्यादि पर, क्योंकि आपका काम ही तो टाइपिंग करना है। टाइपिंग करते करते जैसे ही पाँच मिनट का ब्रेक लें तो एक ट्वीट आप लगा दीजिए और सारा एक निश्चित टाइम रखें कि इस टाइम पर हमारा ट्वीट है वो करना है, तो उसी टाइम सारे अभ्यर्थी Telegram इत्यादि पर एक कम्युनिटी बना लीजिए और सारे है वो ट्वीट करें। जो विज्ञापन इत्यादि है वो आप जो कर्मचारी चयन बोर्ड के जो चेयरमैन है, ठीक है, उनका अब आपसे है वो विशेष रूप से कोई है वो लेना देना नहीं है। आपको केवल राजस्थान के मुख्यमंत्री जी को है वो आपको है वो पत्र लिखना है और इसके अलावा राजस्थान संपर्क पोर्टल पर भी आप है वो इसके लिए जो शिकायत इत्यादि है वो आप है वो दर्ज करवा सकते हैं, ठीक है। तो ये चीज़ आपको है वो साथ साथ करनी है और इसके बावजूद भी जब आपका इसका क्या निर्णय रहता है, ये ऑब्जेक्शन इत्यादि मांगते हैं उस आधार पर, ठीक है, वो अगर इस ये हरकत में नहीं आते हैं तो फिर आप ऑब्जेक्शन है वो बायकॉट भी कर सकते हैं पूरी तरीके से ऑब्जेक्शन, ठीक है। पहले तो आपको ऑब्जेक्शन है वो लगाना है, सॉरी ऑब्जेक्शन आप बायकॉट नहीं करेंगे, पहले ऑब्जेक्शन लगाना और ऑब्जेक्शन के बाद में कर्मचारी चयन बोर्ड का क्या फैसला रहता है उस फैसले पर आपको है वो नज़र रखनी है। वो फैसला जब आता है, अगर आपके पक्ष में आता है, री एग्जाम इत्यादि का आता है तो ठीक बात है। और ये जो बोनस इत्यादि जो देते हैं, अगर जो वेटेज बढ़ा लिया तो ये तो सभी के साथ में अन्याय होगा। बोनस इत्यादि देते हैं और बोनस से आप सभी अगर संतुष्ट है तो कोई बात नहीं है, सेकंड फेज के लिए आप तैयार रहें। अगर आप इसको लेकर के संतुष्ट नहीं है कर्मचारी चयन बोर्ड के फैसले को, फिर आपको है वो हाईकोर्ट जाना चाहिए सारे अभ्यर्थियों को मिलकर के, और हाईकोर्ट निश्चित रूप से आपको री एग्जाम है वो करवाने का आदेश देगा, क्योंकि आपके पास में एक ठोस सबूत है कि पेपर है वो अकॉर्डिंग टू सिलेबस है वो नहीं हुआ है, ठीक है, इसके जो पुख्ता प्रमाण है। दूसरी बात है, आपको केवल इसी के भरोसे नहीं रहना है, आगे भी आपको तैयारी है वो जारी रखनी है। और आगे जो जो सीईटी है और आगे 2024 वाली जो सीईटी है, इस सीईटी के तहत भी आपका एलडीसी का एग्जाम होगा, क्योंकि राजस्थान की जो वर्तमान सरकार है ये चाह रही है कि हर साल एग्जाम है वो करवाया जाए। और ये जो वैकेंसी है छः साल के बाद में आई है। पहले वाली जो वैकेंसी थी करीब साढ़े बारह हज़ार पदों पर आपकी आयोजित हुई थी और ये जो वैकेंसी है वो केवल चौवालीस बयालीस सौ पदों पर है, उससे भी कम इसमें पोस्ट है। तो इसकी जो है अब जो पोस्ट बढ़ाने इत्यादि की जो संभावना है वो हो सकता है कम हो, लेकिन नई भर्ती आपकी दोबारा इससे 2024 की सीईटी में सीईटी के बाद में नई वैकेंसी एलडीसी की आपकी निश्चित तौर पर आने की संभावना है। तो नई वैकेंसी में आपके और भी पद आएंगे, तो उसकी भी आप टाइपिंग इत्यादि करें, जो तैयारी इत्यादि है वो भी आप वो जारी रखें। और और भी बहुत सारी जो पटवारी की वैकेंसी है, ग्राम विकास अधिकारी की वैकेंसी है, जूनियर अकाउंटेंट की है, ये सीईटी ग्रेजुएट लेवल की है, तो सीईटी को भी आप है वो साथ साथ में फोकस करें। अब इसमें कितने गुना अभ्यर्थियों को पास करेंगे, तो इसमें आपके तीन गुना अभ्यर्थियों को पास करेंगे, ठीक है। लगभग आपके बारह तेरह हज़ार अभ्यर्थी है वो इसमें टाइपिंग के लिए है आपको पास करेंगे। उसमें भी एक विशेष बात है कि आपके प्रत्येक जो क्वेश्चंस पेपर है इसमें फोर्टी परसेंटेज है वो मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स आपके होने चाहिए, ठीक है। अगर आपके फर्स्ट पेपर में फोर्टी परसेंटेज नहीं है तो आप डिस्क्वालीफाई, सेकंड में नहीं है तो आप डिस्क्वालीफाई। और एस सी एस टी के स्टूडेंट्स हैं उनको मिनिमम पाँच प्रतिशत का रिलैक्सेशन के साथ में पैंतीस प्रतिशत मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स है वो होने चाहिए। दूसरी आपकी जो सेकंड फेज है वो टाइपिंग और एफिशिएंसी का होगा, और इस संबंध में आपकी किस प्रकार से क्या टाइपिंग करनी है इत्यादि वो मैं आप अगर चाहेंगे कमेंट सेक्शन में आप बताएंगे इसके बारे में तो मैं अलग आपको वीडियो हो पूरा बता दूंगा कि किस प्रकार से आपको टाइपिंग करनी है। ये जो पेपर है आपका पेपर फर्स्ट और सेकंड, ये जो 200 नंबर की यहाँ की कट ऑफ आपकी बनेगी, 100 नंबर जो है वो आपकी क्या है सेकंड जो फेज है ये टाइपिंग का आपका रहने वाला है, ठीक है। तो ये जो बात है तो आपको क्या करना है, ये इस कैंपेन को भी आपको है वो बरकरार रखना है, और दूसरी बात है कि आपको अपनी तैयारी भी बरकरार रखनी है, एग्जाम की तैयारी भी, और दूसरी महत्वपूर्ण बात कि टाइपिंग की तैयारी भी आपको है वो दक्षता परीक्षा और जो टंकण परीक्षा है, टाइपिंग है, वो भी आपको साथ साथ में दक्षता की विशेष रूप से अभी आपको ज़्यादा कोई देखने की आवश्यकता नहीं है। दक्षता आपका एक सात दिनों का काम है, एक दो सप्ताह में आप पूरी तरीके से एफिशिएंसी के 50 में से 50 मार्क्स हैं वो आप बिल्कुल है वो ले पाएंगे। उसमें बहुत ही सिंपल चीज़ें हैं वो आती है। मेरे वीडियो भी 2018 के डाले हुए हैं इस यूट्यूब पर, आप ओल्ड सेक्शन में जा कर के देखेंगे तो आपको मिल जाएगा और उसमें आप पूरा स्कोर है वो कर सकेंगे। दूसरी बात है कि टाइपिंग की तैयारी किसको करनी चाहिए। ये जो कट ऑफ है ये आप देखिए, मैं अभी आपको ये कट ऑफ अब की नहीं बता रहा हूँ, ये जो कट ऑफ है जनरल की ये 200 में से है। कितने? 200 मार्क्स में से 122 मार्क्स।
कितने? 122 मार्क्स हैं, वो आपके किसके रहे हैं? जनरल के रहे हैं, फीमेल के 108 हैं, एससी के 92 मार्क्स हैं, ठीक है। इसकी बात करें एसटी के 77 है, ठीक है, ओबीसी के 115 मार्क्स हैं। तो ये आप देख सकते हैं कितने बारह साढ़े बारह हज़ार पदों पर भर्ती का है वो आपका क्या किया था, विज्ञापन जारी किया था 2018 वाली भर्ती 12 अगस्त 2018 को फर्स्ट फेज का एग्जाम करवाया था, जो सितंबर 19 सितंबर तक है वो चला था, ठीक है। तो उसकी बात करें तो इसकी ये कट ऑफ है, इसमें साढ़े बारह हज़ार की अगर बात करें तो लगभग सैंतीस अड़तीस हज़ार जो अभ्यर्थी है, चालीस हज़ार के करीब अभ्यर्थियों को इसमें शॉर्टलिस्ट किया था। इनकी इतनी जो कट ऑफ है वो गई है, ये आप कट ऑफ है वो देख सकते हैं, ठीक है। 100 नंबर होते हैं, यानी कि आप देखिए ओबीसी की फीमेल की कट ऑफ है ये लगभग 50% के आसपास में गई है, ठीक है। और बाकी वाली 112 122 है, ये आपकी चालीस हज़ार अभ्यर्थियों की आपके लिए कितनी पोस्ट है, बयालीस सौ से भी कम पोस्ट है। कितने पास करेंगे? जितने एलडीसी भर्ती परीक्षा में फाइनल फाइनल भी उसमें बहुत ज़्यादा थे, क्योंकि साढ़े बारह हज़ार के डेढ़ गुना अभ्यर्थी है वो फाइनल आपके पास आउट है वो किए थे, ठीक है। तो वो भी उसमें है वो बहुत ज़्यादा थे और उसकी कट ऑफ ये इस प्रकार से रही है। फिर पेपर का जो पैटर्न इत्यादि है और अभी आपके कंपटीशन भी बहुत है वो ज़्यादा है वो बड़ा है, लेकिन फिर भी मैं आपको कहूँगा कि ओबीसी के स्टूडेंट है उनके साठ पैंसठ परसेंटेज के आसपास में अगर आपके बन रहे हैं, ठीक है, ओबीसी के, और जनरल वाले लगभग सत्तर परसेंटेज आप है वो मान करके चलिए, ठीक है। लेकिन मैं कहूँगा कि साठ पैंसठ परसेंटेज वाले जनरल और ओबीसी के जो स्टूडेंट है वो आप क्या करें, टाइपिंग है वो आप कंटिन्यू कर दीजिए। टाइपिंग क्या कर दीजिए, कंटिन्यू कर दीजिए। और टाइपिंग आपको डेली में ज़्यादा टाइपिंग के लिए समय देने की आवश्यकता नहीं है। टाइपिंग को तीन सेगमेंट में बांट लीजिए, 45 मिनट, 45 मिनट और 45 मिनट, ठीक है। ये आपको सुबह करनी है, ये दोपहर करनी है और ये आपको शाम को साय को करनी है, ठीक है। इस अगर 45-45 मिनट आप करेंगे और थोड़ी बहुत आपकी पहले की भी टाइपिंग होगी, ठीक है, बिल्कुल आप बिगनर है और आपके लगभग 70 परसेंटेज प्लस जो मार्क्स है इसमें आ रहे हैं, और अगर आप बिगनर हैं तो भी आपको स्टार्ट कर देनी चाहिए। और जिनकी पहले से ठीक ठाक है उनके साठ पैंसठ परसेंटेज जो मार्क्स है वो भी बन रहे हैं, तो आप टाइपिंग को आप कंटिन्यू रखें, क्योंकि और भी जो वैकेंसी है एलडीसी की आपकी अगले साल ही आने वाली है, तो उसके लिए भी आप टाइपिंग में बहुत अच्छी परफॉर्मेंस है वो करेंगे। तो आपके लिए टाइपिंग में अगर आप अच्छे दक्ष होंगे तो कहीं आप पार्ट टाइम जॉब भी कर सकेंगे। बहुत सारे कोचिंग इंस्टीट्यूट है उनको भी टाइपिस्ट इत्यादि की आवश्यकता पड़ती है, तो आप घर बैठे भी अपनी जो आजीविका है वो चला सकेंगे प्रतियोगी परीक्षा की तैयारी करने के साथ साथ। तो ये एक प्रकार की आपकी स्किल है, तो इसमें कोई बुराई नहीं है। डेली के आप ढाई दो ढाई घंटे अगर आप देंगे तो डेली बेसिस पर प्रैक्टिस के माध्यम से आपको कहीं कोचिंग ज्वाइन करने की आवश्यकता नहीं है, आप घर पर भी टाइपिंग अच्छी तरीके से सीख सकते हैं। तो टाइपिंग की जो प्रैक्टिस है वो आप साथ साथ करते रहिए और जो आपकी कट ऑफ इत्यादि है वो मैंने यहाँ पर चालीस हज़ार की बता दी है, तो इससे तो कम आप समझना, ये जो है ये कट ऑफ तो आप मान करके चलिए कि ओबीसी की भी इससे है वो ऊपर है वो रह सकती है इस बार। पहले वाले इससे बहुत सारी अभ्यर्थी है, बहुत सारे एग्जाम्स है, चाहे संगणक की बात करें, जूनियर अकाउंटेंट की बात करें, आईए की बात करें, उन सारी भर्तियों की जो कट ऑफ है वो अप्रत्याशित ही गई है, ठीक है। तो इसको आप कैसे मान सकते हैं कि कट ऑफ है वो ठीक रहेगी। लेकिन मैं आपको ये कहना चाहता हूँ कि आपको टाइपिंग है वो पैंसठ परसेंटेज वाले अभ्यर्थी है वो टाइपिंग है वो आप कंटिन्यू करें, क्योंकि आगे भी आपकी टाइपिंग है वो आगे भी भर्ती होगी। टाइपिंग हर क्षेत्र में आप अगर टाइपिंग में दक्ष होंगे तो आप हर क्षेत्र में है वो अच्छी तरीके से जो जॉब है वो थोड़ी बहुत आप अपनी जो आजीविका है वो है वो बिल्कुल है वो चला सकेंगे प्रतियोगी परीक्षा के साथ में, तैयारी के साथ साथ में रूम रेंट तो आप है वो दे ही पाएंगे टाइपिंग के माध्यम से। ठीक बात है। तो बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का। और बाकी जो चीज़ें हैं वो आपको विशेष तौर पर राजस्थान के मुख्यमंत्री के कानों तक आपकी आवाज़ है वो जानी चाहिए। वो अपने हर भाषण में बेरोज़गार युवाओं को मेरे युवा मेरे क्या कहते हैं, दिल के टुकड़े कह करके वो अभिव्यक्त करते हैं युवाओं को, ठीक है, संबोधित करते हैं। तो आप उनके दिल के टुकड़े हैं और आपके दिल के टुकड़े को कभी भी वो आपसे अलग है वो नहीं कर सकेंगे। तो इसलिए आप उनसे ज़रूर है वो एक आपका जो समूह है बेरोज़गार युवाओं का, एलडीसी का, वो एक प्रतिनिधि मंडल भी उनसे जाकर के व्यक्तिगत रूप से आप है वो मिलिए और जितने भी जो नेता इत्यादि है उनको भी आप कहिए कि ज़्यादा से ज़्यादा उन तक आपकी है वो पहुंचाए, ताकि वो निश्चित रूप से आपकी इस समस्या का समाधान है वो करेंगे। ठीक है, तो बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत शुक्रिया। और सेकंड फेज़ के बारे में अगर आप चाहेंगे तो मैं अलग वीडियो के माध्यम से आपको कंप्लीट जानकारी दे दूंगा। Thank you so much all of you, बहुत बहुत धन्यवाद, शुक्रिया, जय हिंद।